तो फ्रेंड्स, यह मैप पे हमारा चौथा वीडियो है और इससे पहले भी मैंने मैप पे काफ़ी वीडियो बनाए हैं। अगर आप मैप का पूरा पूरा अनुमान लेना चाहते हैं, एक मोटा मोटा अनुमान, तो मेरी काफ़ी सारे वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। यूट्यूब के प्लेलिस्ट में आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं इजीली। और इस प्लेलिस्ट में मतलब इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं केंद्र शासित प्रदेश कहाँ पे हैं भारत, ठीक ना, कहाँ कहाँ पे हमारे जो अभी नौ केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं, कितने केंद्र शासित प्रदेश हो गए हैं, नौ, और राज्यों की संख्या हो गई अठारह, ठीक ना। तो कहाँ कहाँ पे कौन कौन से केंद्र शासित प्रदेश हैं और उनकी राजधानियाँ कहाँ पे हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम जानेंगे। इससे पहले हम जो है बता चुके हैं कि राज्य कहाँ पे है और कहाँ पे उनकी राजधानियाँ हैं, भारत के पड़ोसी देश कहाँ पे है और उनकी राजधानियाँ कहाँ पे हैं, ठीक ना। मैप कैसे देखना चाहिए, एक विद्यार्थी को कितने मैप रखने चाहिए, कौन सा राज्य किससे अलग हुआ और कब अलग हुआ, इन सभी पर मैं वीडियो बना चुका हूँ। आपको देखना है तो प्लेलिस्ट में जाकर मिल जाएगा और कुछ एंड स्क्रीन में आएंगे तो वीडियो के एंड में आपको मिलने देखने को मिल जाएंगे। आइए नॉलेज लेते हैं मैप का। देखिए सबसे पहले हम लेते हैं दिल्ली, देश की राजधानी दिल्ली। कहते हैं कि दिल्ली है दिल वालों की, ठीक ना। अब उन वहाँ पे जाने पर ही पता चलेगा कि किसके वालों की है। देखिए दिल्ली देश की राजधानी दिल्ली है और केंद्र शासित प्रदेश भी है और यहाँ के सरकार भी काफ़ी फेमस है, आपको मालूम ही होगा, ठीक ना। तो दिल्ली हो गया पहला, यहाँ पे है। ये जो छोटा सा एरिया दिख रहा है आपको पूरा गुलाबी गुलाबी कलर का, बस केवल इतना सा ही एरिया दिल्ली का है। यहीं पे दिख रहा होगा हरियाणा में, ठीक ना। ये जो एरिया दिख रहा है आपको, बस यही एरिया दिल्ली है दोस्त, यही। और सबसे भारत का बता दूं कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या यहीं पे रहती है, सबसे ज़्यादा डेंसिटी है ना, घना तो जनसंख्या का दिल्ली का है, ठीक ना। तो ये चीज़ हो गई दिल्ली। दूसरे नंबर पे आते हैं हमारा, तो ये है चंडीगढ़, ठीक ना, जो कि पंजाब की भी राजधानी है, हरियाणा की भी राजधानी, और यह खुद एक केंद्र शासित प्रदेश है और इसकी राजधानी भी चंडीगढ़ है, ठीक ना। तो चंडीगढ़ दो हो गए केंद्र शासित प्रदेश। यहाँ पे मैं बता दूं कि जम्मू जो जम्मू कश्मीर है यह दो भागों में बट गया है, लेह लद्दाख और एक जम्मू कश्मीर, ठीक। तो लेह लद्दाख और जम्मू कश्मीर यहाँ पे दो मिल गए, तो हमारे हो गए चार। इसको दो भाग में बांट देता हूँ, मेरा मैप थोड़ा पुराना लग रहा है, ठीक ना। तो चलिए दो भागों में इसको बांट दिया <laughs> तो उससे मतलब ऐसे ही सिंपल बांट दिया, ऐसा ही नहीं है, ऐसा अलग अलग है थोड़ा, ठीक ना। काफ़ी छोटा है लेह और ये काफ़ी बड़ा एरिया है। तो ये चीज़ हो गई दो, यहाँ पे हो गए दो, और इधर हमारे तीन, एक चंडीगढ़ और एक दिल्ली, चार हो गए। अब हम देखते हैं आगे हमारा केंद्र शासित प्रदेश आता है दमन और दीव, ठीक ना। देखिए मैप में मैं जो स्थितियाँ बता रहा हूँ ना, आप मैप देखना सीख जाएंगे तो पकड़ लेंगे फटाक से, कहीं भी रहेंगे तो खोएंगे नहीं, ठीक ना, ये चीज़ है। तो देखिए पहले हम बात कर लेते हैं दमन दीव। तो ये है हमारा दमन और दीव, ये देखिए दमन दीव आपको दिख रहा होगा, दमन दीव, ठीक। ये देखिए दीव यहाँ पे है, ठीक ना, और दमन कहाँ पे है, यहाँ पे। दीव यहाँ पे है, ये देखिए दीव यहाँ पे, ये जो पॉइंट दिख रहा है आपको छोटा छोटा, मेरी पेन की नींव देख रहे हैं ना, हाँ बस यही दीव है। और ये यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट दिख रहा होगा, ये दमन है, दोनों को मिला के दमन द्वीप कहा जाता है, ठीक। खंबात की खाड़ी में देखिए, खंबात की खाड़ी गुजरात में है, और यहाँ पे जो आपको दिखा बस वही दमन द्वीप है। देख लिए दमन द्वीप, यहाँ पे दमन और यहाँ पे द्वीप। अब देखिए यहाँ पे दादर और नगर हवेली, दादर और नगर हवेली यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, दादर और नगर हवेली, ठीक ना। यहाँ पे जो छोटा सा एरिया दिख रहा है बस यही दादर और नगर हवेली है, और इसकी राजधानी सिलवासा यहाँ पे दिख रहा है ना। दमन और द्वीप की राजधानी दमन है और दादर और नगर हवेली की राजधानी सिलवासा है, ठीक। ये चीज़ हो गई। अब हम बात कर लेते हैं अगली। तो हमारा जो अगला है ना, सबसे इंटरेस्टिंग मैं बता दूं, पुदुचेरी है। अगर कोई व्यक्ति पुदुचेरी में सर्विस करता है तो उनको तीन राज्यों में घूमने का अवसर मिलेगा। तो देखिए सबसे यहाँ पे मैं बता दूं लक्षद्वीप, ये देखिए लक्षद्वीप, ये भारत का केंद्र शासित प्रदेश है, है ना, और ये इसकी राजधानी है कवरत्ती। यहाँ पे घूमने का मौका मिले नहीं सब एरिया तो कभी भी मिस ना कीजिएगा, सच में बता रहा हूँ, बड़ी मज़ा आएगा। अब देखिए ये हो गई कवरत्ती लक्षद्वीप। यहाँ पे बहुत सारे टापू हैं, उन सभी टापुओं को आप देख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं बात करूँगा पुदुचेरी की। देखिए पुदुचेरी का मुख्य स्थान यहाँ पे है, चेन्नई के सामने। देखिए तमिलनाडु में एक पुदुचेरी है, ठीक। यहाँ पे इसका नाम है, ये जो आप देख रहे हैं कुडालूर, ये एक हो गया। ये अमन यमन में है, यानी कि आंध्र प्रदेश में। पुदुचेरी तीन स्थानों में, भारत के तीन राज्यों में जो है पुदुचेरी फैला है। अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जो भारत के तीन राज्यों में फैला है, तो आप नाम लीजिएगा पुदुचेरी का। देखिए य नम यनम, देख रहे हैं य नम यनम, ठीक। पुदुचेरी यहाँ पे लिखा है, दो राज्य हो गए, एक आंध्र प्रदेश में फैला है, एक तमिलनाडु में, और एक फैला है आपका केरल में। आपको मैं दिखा दूँ केरल में पोजीशन, तो यहाँ पे है केरल माहे, ठीक। देखिए पुदुचेरी माहे मिल गया, तीन राज्यों में फैला है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे इसकी अंडमान निकोबार की, ठीक। तो ये देख लीजिए यहाँ पे अंडमान निकोबार, और भारत का अंतिम छोर भी दिखाऊंगा अभी आपको फिलहाल। तो चलिए ये मैं क्लियर कर लिया। ये देखिए अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार को तीन भागों में बांटा गया है। ये देखिए उत्तर का अंडमान निकोबार कहा जाता है इसे, इसे मध्य अंडमान निकोबार कहा जाता है, इसे दक्षिण अंडमान निकोबार कहा जाता है, और इसकी राजधानी है पोर्ट ब्लेयर। यहाँ पे एक आपको हवाई जहाज़ का मिल जाता है सुविधा।
ठीक, अगर आप जाना चाहें तो कभी मिस ना कीजिएगा, ये सब अगर मिल जाए बाई चांस कभी आपको। और अगर आप आई वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तब तो आपको घूमने का अवसर ही अवसर मिलेगा। देखिए यहाँ पे इंदिरा पॉइंट सबसे जो भारत का अंतिम छोर कहा जाता है, ये इंदिरा पॉइंट यहीं पे है। ये देखिए आप गौर से देखेंगे तो आपको दिख जाएगा। चलिए मैं क्लीन करने की कोशिश कर रहा हूँ। हाँ ये देखिए इंदिरा पॉइंट आपको दिख गया होगा, इंदिरा पॉइंट यहाँ पे। ठीक, ये इंदिरा पॉइंट रहा बृहत निकोबार के सामने। ठीक, देख लिए। तो अभी तो मेरे पास उतना कीमती मोबाइल नहीं है, इसलिए मैं आपको क्लियरली नहीं दिखा पा रहा हूँ। ठीक है, जैसे मेरे पास पैसा होगा मैं क्लियरली आपको एक अच्छा सा मोबाइल लेके दिखाऊंगा। ठीक, फिलहाल तो मैंने बाईस सौ रुपये में एक मोबाइल ख़रीदा है और उसी से ये सारे वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ। तो ये सारी चीज़ें आज हम लोग जान लिए और नेक्स्ट वीडियो में सारा जो है मैप का वो पांचवें वीडियो में जानेंगे कि कौन सा राज्य किससे अलग हुआ, विशेष रूप से जानेंगे, विशेष ध्यान से जानेंगे कहाँ पे कौन सा फेमस एरिया है, मसूरी कहाँ पे है, मनाली कहाँ पे है, ठीक ना, सारा कुछ जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो काफ़ी लंबा हो चुका है वीडियो, और अगर आप मैप से रिलेटेड या फिर किसी भी चीज़ से रिलेटेड चाहते हैं मज़ेदार एकदम वीडियो, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तब जहान है, ठीक ना। जहान मतलब दुनिया होता है, तो जान है तो अभी इस दुनिया का आप भोग कर पाएंगे। बाय।